नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं लक्ष्मी प्राप्ति हेतु एक अमोघ दिव्य महाप्रयोग लेकर के। साधकों के लिए नवरात्रि का यह समय अत्यंत श्रेष्ठ है, साधना का समय है, सिद्धिदात्री समय है और साधक इस समय साधना में रत हैं। और जहां आम जनमानस को धन की अपेक्षा है, धन की लालसा है, धन की चाहत है, वो भी चाहते हैं साधना करें और साधना करके मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर लें। वैसे तो मां जगदम्बा पराम्बा जगत जननी सब कुछ देने वाली है, लेकिन वर्ष में केवल एक बार आता है यह अवसर जहां इस प्रयोग को प्रारंभ किया जा सकता है। प्रिय दर्शकों, आज बुधवार है और बुधवार को मैं ज्योतिष जिज्ञासा ये कार्यक्रम लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित होता हूं। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, वर्ष में केवल एकमात्र ये समय उपलब्ध होता है इस प्रयोग को करने के लिए, और अगर इस समय चूके तो फिर वर्ष भर यह मौका नहीं मिल पाएगा। इसलिए ज्योतिष जिज्ञासा कार्यक्रम को रोककर मैंने ये कार्यक्रम आपके लिए बनाया, क्योंकि अगर ज्ञान है और उस ज्ञान से किसी का लाभ भला न हो, किसी को लाभ न मिले, तो उस ज्ञान का क्या मोल, क्या महत्व। यह प्रयोग मैं पिछले वर्ष भी बताना चाहता था, लेकिन किसी और विषयों में, जैसे आज ही का दिन ले लीजिए, ज्योतिष जिज्ञासा अब कार्यक्रम नहीं छोड़ता क्योंकि एक शेड्यूल बना हुआ है, तो यह कार्यक्रम नहीं कर सकता था, और अगर आज नहीं बताऊं तो कर पाना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैंने उस कार्यक्रम को रोक दिया और फिर इस प्रयोग को लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं। फिर से बता दूं, यह अनुभूत प्रयोग है, दिव्य प्रयोग है। अगर श्रद्धा और विश्वास के साथ आपने किया तो मैं ज्यादा तो नहीं लेकिन कह सकता हूं कि मां कृपा से, मां की कृपा से धन वर्षा अवश्य होने लगे। यानी यूं कहा जाए कि धन के मामले में अगर आपको परेशानी है तो मां की कृपा से धन आने लगेगा। प्रिय दर्शकों, श्रीफल, अगर श्रीफल की बात करूं तो ज्यादातर लोग श्रीफल के रूप में नारियल को जानते हैं, लेकिन श्रीफल बेल के फल को, बिल्व फल को भी कहते हैं। बिल्व वृक्ष जो भगवान शिव को अति प्रिय है, उसका पत्र, पत्ता और उसका फल श्रीफल।
इस फल में इतनी क्षमता है कि ये मां लक्ष्मी को पूरी तरह से आकर्षित कर सकता है, आकर्षित करता है। और ये आजमाया हुआ है, कहीं और किसी का उदाहरण नहीं, खुद आजमा करके देखा हुआ है। प्रयोग बताने जा रहा हूं आपको करना क्या है। प्रिय दर्शकों, श्रद्धा इसलिए क्योंकि ये आम नहीं है। जो चीज मैं आपसे ढूंढने के लिए कहने जा रहा हूं थोड़ा मुश्किल है, और विशेषकर उन लोगों के लिए, ग्रामीण परिवेश में जो लोग रह रहे हैं उनके लिए तो बिल्कुल आसान है, लेकिन शहरी परिवेश में जहां बिल्व वृक्ष दिखाई ही न पड़ता हो उनके लिए बहुत मुश्किल। इस समय बिल्व वृक्ष पर फल आए होते हैं, कच्चे होते हैं, लेकिन फल इस समय बिल्व वृक्ष पर आपको दिखाई पड़ जाएगा। मैं बिल्व वृक्ष और इस श्रीफल की महिमा और इस प्रयोग के बारे में बताऊं उससे पूर्व बता दूं कि क्यों इस फल को श्रीफल कहा जाता है। कथा प्रसिद्ध है, वैसे तो कहीं-कहीं इसकी उत्पत्ति मां पार्वती से भी लिया गया है, लेकिन इसकी मुख्य उत्पत्ति मां लक्ष्मी से लिया गया है। मां लक्ष्मी भगवान शिव की घोर तपस्या करती हैं नारायण को वर रूप में प्राप्त करने के लिए, और नित्य सहस्त्र कमल भोलेनाथ पर वो अर्पित करती हैं। भगवान परीक्षा हेतु एक कमल कम कर लेते हैं और वहां पर मां लक्ष्मी अपना बायां वक्षस्थल भगवान शिव को काट करके अर्पित कर देती हैं। भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और मां को वर स्वरूप विष्णु रूपाय, विष्णु रूप ही वर आपको प्राप्त हो ऐसा आशीर्वाद देते हैं। और उस वक्षस्थल को पुनः आशीर्वाद से भोलेनाथ के पुनः वक्षस्थल हो जाना और वक्षस्थल को वहीं जमीन में भोलेनाथ गाड़ देते हैं जहां से एक वृक्ष की उत्पत्ति होती है। यही वो वृक्ष है बिल्व वृक्ष, जो भगवान शिव को अति प्रिय है। भगवान शिव कहते हैं कि नाना प्रकार की वस्तुएं अर्पित की जाए लेकिन बिल्व पत्र अर्पित नहीं किया गया, तो मैं सारी एक से बढ़कर के एक उपचारों को, सभी द्रव्यों को नकार देता हूं, स्वीकारता नहीं हूं। मुझे बिल्व वृक्ष, बिल्व पत्र अत्यंत प्रिय है। तो बिल्वपत्र का महत्व सभी जानते हैं। अब ये जो फल है गोलसा, यही श्रीफल है और ये श्रीफल मां लक्ष्मी को आकर्षित करने का, आकर्षित मां को करने की जबरदस्त क्षमता रखता है। करना क्या है अब सुनिए। हमें जिस श्रीफल की आवश्यकता है वो युग्म होना चाहिए। मैंने कहा था कि शहरी परिवेश में मुश्किल है, ग्रामीण परिवेश में खूब मिलेगा। थोड़ा सा ध्यान से अगर आप देखें तो कोई ना कोई फल ऐसा मिल ही जाएगा। मैं कई बार ढूंढवाया और मिला है, जिसमें एक ही फल वृक्ष, एक ही डंटी में दो फल हों।
श्रीफल के। दो एक ही में युग्म हो, मिल जाएंगे। डंटियां एक ही होगी और दो फल उसमें लगे होंगे। आपको ऐसा ही श्रीफल ढूंढना है और जिस वृक्ष पर पता चल जाए, ये काम आप आज ही करा लें, कल करा लें, आज रात्रि हो गई, कल करवा लीजिए। कल हर हाल में शाम से पहले आपको पता कर लेना है, क्योंकि प्रयोग, इसलिए मैंने कहा था समय ही नहीं बचेगा, प्रयोग सायंकाल शुरू हो जाएगा। जैसे ही पता चल गया, अगर आप सक्षम हैं पैसे देकर के लोगों से पता करा लीजिए किस वृक्ष पर ऐसा फल है। सायंकाल उस वृक्ष के पास, यानी पंचमी तिथि को सायंकाल, पंचमी तिथि कल है 3 अक्टूबर 2019 को। हालांकि जिस समय आप सायंकाल की बात कर रहा हूं षष्ठी तिथि आ गई होगी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, पंचमी युक्ता षष्ठी है। आपको चले जाना है वृक्ष के पास और वृक्ष के पास पहुंच करके निमंत्रण देना है वृक्ष को। कैसे? तो एक लोटा जल लेकर के जाना है, एक सिक्का, एक सुपारी और थोड़ा सा चावल। वृक्ष की जड़ में जल अर्पित करना है, सुपारी और सिक्का अक्षत के साथ वही जड़ में छोड़कर हाथ जोड़कर के प्रार्थना करना है, हे वृक्षराज, मैं आपकी साधना हेतु, आपकी कृपा प्राप्ति हेतु, मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति हेतु आपसे आपका फल चाहता हूं और उसे ले जाने की अनुमति मांगने आया हूं, मैं निमंत्रण देने आया हूं, आप अनुमति दें, मैं निमंत्रण आपको देता हूं, मैं कल प्रातः आपसे आपकी डाल से एक फल लेकर के जाऊंगा और यह ध्यान रखना है वो फल कहां पर है, जो युग्म हो, जोड़ा हो। मैं फिर से कह रहा हूं कि यह बहुत कठिन नहीं है, क्या ढूंढ करके लाना है, मिल जाएगा जहां बिल्व वृक्ष हो। बिल्व वृक्ष में खूब आसानी से मिलता है। उसके बाद षष्ठी तिथि को शुक्रवार है, मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति का दिन, मां लक्ष्मी का वार। शुक्रवार के दिन प्रातः काल स्नानादि से निवृत्त होकर के षष्ठी तिथि रहेगी। जाकर के अपने, अगर आप पेड़ पर चढ़ सकते हैं तो ठीक, नहीं तो किसी व्यक्ति को जो पेड़ पर चढ़ना जानता हो उसे ले लीजिए, उसे कुछ पैसा दीजिए और बड़ी श्रद्धा और प्रेम से वो तोड़ करके, ये ध्यान रखना है कि फल अलग अलग ना हो जाए, एक में ही युग्म रहे, उतार के आपको दे दे, आप घर ले आइए। ये मानकर बस वहीं से मन में आप सोच लीजिए कि श्रीफल मां लक्ष्मी की कृपा हेतु स्वयं मां लक्ष्मी मेरे पास आ गई हैं और ये मेरे साथ चल रही हैं। ऐसी मन में कल्पना करते हुए उस बिल्व वृक्ष को एक कपड़ा लेकर के जाएं जिसमें ढक करके लाएं, किसी की नजर उस पर ना पड़ जाए, या किसी थैले वगैरह में रख करके लाएं ताकि कोई उसे देखे ना। tantra pryog की चीजें प्रिय दर्शकों, इनमें नजर बहुत लगती है, किसी की नजर ना लग जाए इसका आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा। तो छुपाकर, ढककर और चुपचाप सीधे घर ले आइए।
घर में लाने के बाद आपको फल को वैसे ही रहने देना है। सायंकाल सप्तमी तिथि होगी और सप्तमी तिथि में ही शुक्रवार का दिन सप्तमी तिथि, और एक लाल रंग के कपड़े को बिछा देना है जमीन पर, या किसी में पात्र पहले रख लीजिए, पात्र में लाल रंग का कपड़ा, और फिर उस वृक्ष बिल्व फल को धो करके और सुख थोड़ा पोंछ दीजिए और फिर उस पात्र में लाल कपड़े के ऊपर रख दीजिए। इसके बाद अब आपको पुनः इसमें किसी का आवाहन नहीं करना, यह स्वतः मां लक्ष्मी श्रीफल नाम ही है तो आवाहन नहीं करना, मां लक्ष्मी स्वरूपा ही है ये। इसके बाद उस फल का विधिवत पंचोपचार पूजन करना है। पंचोपचार मतलब पंचोपचार में जल नहीं होता, गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य। अक्षत अलंकरण है, इसीलिए ये सब जगह आ जाता है, पंचोपचार में भी इस्तेमाल किया जाता है, ये अलंकरण है। तो ये पांच चीजें आप उस श्रीफल रूपी मां लक्ष्मी को अर्पित करिए, पूजा उनकी विधिवत करिए, और आज से ही आपका प्रयोग प्रारंभ हो जाता है। मैंने कहा है धन वर्षा होगी तो ये चुटकी बजाने जैसा नहीं होगा। चुटकी बजाया और लक्ष्मी जी एक सूटकेस लेकर के आ गई नोटों से भरा हुआ, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। अब साधना यहां से प्रारंभ होगी। आपको इस श्रीफल को सदैव ढक करके लाल कपड़े से रखना है, नीचे भी लाल कपड़ा, ऊपर से भी लाल कपड़े से ढक करके और सुरक्षित रखिए। दीपक जला करके पूजा इत्यादि आपने कर लिया। पूजा कर लेने के बाद आपको श्रीम ह्रीम नमः, श्रीम ह्रीम नमः, इस मंत्र को मैं डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूं, वहां से ले लीजिए। तीन अक्षर है, श्रीम ह्रीम नमः। नवरात्रि में सप्तमी, अष्टमी, नवमी तीनों दिन ग्यारह माला श्रीम ह्रीम नमः, श्रीम ह्रीम नमः, ग्यारह माला, ग्यारह माला, ग्यारह माला, नौमी नौमी तक हो गया। अब इसके बाद प्रतिदिन एक माला, कब तक? दीपावली तक आपको लगातार अनवरत एक माला करते रहना है, श्रीम ह्रीम नमः, एक माला। अब अंतर दिखाई पड़ जाएगा, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं कि क्या इससे अंतर आएगा, वो सामने दिखाई पड़ जाएगा। आपके पास दो विकल्प है। जो लोग बहुत लंबे समय तक नहीं करना चाहते, उनको लगता है कि नहीं अब नहीं हो पाएगा, वो दीपावली के अगले दिन, दीपावली की रात्रि में भी मां लक्ष्मी मान करके उनकी पूजा करनी, आप अपनी मूर्तियों की पूजा करिए, उनकी विशेष आराधना उस दिन करिए और इस मंत्र को विशेष पुनः ग्यारह माला या इक्कीस माला आप जपिए और अगले दिन अक्षत छिड़क करके मां लक्ष्मी का विसर्जन करके, हालांकि आवाहन और विसर्जन इसमें दोनों ही नहीं होता, आप जो पुरानी आपकी मूर्ति है उनके साथ ही नदी में प्रवाहित कर दीजिए। और जो लोग चाहते हैं कि मैं वर्ष भर इनकी पूजा करूं, तो अगले वर्ष तक आप इस मंत्र को एक माला प्रतिदिन और बाकी समय में जपते रहिए। प्रिय दर्शकों, पुनः कहता हूं, आप नोट करिए अपना पिछला वर्ष कैसा गया था, कितने धन की स्थिति कैसी थी, और अब नोट करिए ये करने के बाद कैसा जा रहा है आपका वर्ष। ये आपके अनुभव का विषय है, आप अनुभव करिए। मैंने कहा अनुभव गम्य है, खुद के ऊपर किया हुआ, आप कीजिए। मैंने इस दिव्य प्रयोग की महिमा बताई, क्यों है ये श्रीफल और क्या ये दे सकता है, उसके बारे में आपको बताया। प्रयोग विधि आपको मैंने समझा दी। मंत्र डिस्क्रिप्शन में आप ले लीजिए, वहां से जाकर के जपिएगा। प्रयोग प्रारंभ कर दीजिए। जो लोग दीपावली तक करना चाहते हैं, दीपावली के अगले दिन, अपने अगले दिन एक दिन बाद चलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। अपनी मूर्तियों के साथ इसे भी, यानी युग्म बिल्व वृक्ष फल को जाकर के प्रवाहित कर दे। और जो लोग रखना चाहते हैं अगले वर्ष तक, फिर अगली बार कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप खुद ही तैयारी करेंगे, क्योंकि आपको इसका मजा मिल जाएगा। और जिसको मजा मिल गया है वो बार-बार मजा लेना चाहता है। तो जो जानते हैं वो कर रहे हैं, वो जान रहे हैं और कर रहे हैं। जो नहीं जानते वो जान ले। इसलिए मैंने कहा था कि उस ज्ञान का क्या महत्व जो लोगों का भला न कर सके। तो इस ज्ञान का लाभ उठाइए, ये अमोघ प्रयोग है, करिएगा अवश्य, ढूंढिए। जिन लोगों को मिल गया वो अपने आप को भाग्यशाली समझे, सौभाग्यशाली समझें, इस अवसर का लाभ उठाएं। प्रयोग शुरू होगा कल शाम से, माफ करिएगा, कल शाम से, कल ही निमंत्रण देना है, परसों से पूजन प्रारंभ हो जाएगा। आशा करता हूं ये प्रयोग आप करेंगे और अपना अनुभव मुझे अवश्य बताइएगा। अगर आप करना शुरू कर दिए, रिजल्ट आपके सम्मुख होगा, अनुभव बता दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। और कल ज्योतिष जिज्ञासा कार्यक्रम लेकर के मैं उपस्थित होऊंगा। आपके सवाल ले लिए गए हैं, सब तैयारी है, कल मैं उन प्रश्नों का जवाब दे दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।